ठीक है जी, इस लेक्चर में हम ये देखने वाले हैं कि किस तरीके से HTML या डिफरेंट किस्म के कोड्स जो हैं उनको यूटिलाइज करते वक्त हम डेटा को स्क्रैप करते हैं। लाइब्रेरी जिनको हम यूज़ करेंगे वो है BeautifulSoup4 प्लस रिक्वेस्ट्स, और इन दो लाइब्रेरीज को यूज़ करते हुए हम डेटा को स्क्रैप भी करने वाले हैं from Wikipedia. Very simple example, बहुत ही आसान, अ, अल्फाज के अंदर हम देखने वाले हैं और मैं आपको, अ, वन टू वन बताने वाला हूँ कि किस तरीके से डेटा स्क्रैप होता है। पहले मैं आपको वेब पेज पे ले जाऊंगा, वहां पे आपको एलिमेंट्स दिखाने वाला हूँ कि कौन-कौन से एलिमेंट्स होते हैं। बाय द वे, जिन लोगों की Web Scraping, अ, जो सीखना चाहते हैं ना, उनसे अभी एक बहुत बड़ी रिकमेंडेशन मैं देने लगा हूँ कि अगर तो सच में इसमें फ्यूचर ढूंढते हैं तो वेबसाइट बनती कैसे है वो पहले सीखें। अगर आपको HTML टैग्स का इल्म नहीं है, अगर आपको डायनामिक या जावास्क्रिप्ट या डिफरेंट अदर लैंग्वेज के, लैंग्वेजेस का इल्म नहीं है, सो इट्स नॉट रिकमेंडेड कि यार आप डायरेक्टली Web Scraping सीखें। कोई बात नहीं, तीन दिन लगा लें, चार दिन लगा लें, बड़े बड़े ट्यूटोरियल्स लोगों को पढ़े हैं कि HTML सीख लें जी डेढ़ घंटे में, दो घंटे में, जावास्क्रिप्ट सीख लें, there are many other languages, तो आप तीन तीन चार चार घंटे में लगाएं, आप सीख सकते हैं। और कुछ सीनियर्स ये भी कहते हैं कि अगर आपने एक लैंग्वेज सीख ली ना, दूसरी एक दिन का काम है। अगर एक लैंग्वेज पे आपने पिछले एक साल छह माह लगाए हैं ना, दूसरी लैंग्वेज सीखना एक दिन का काम, और लिटरली वो बिल्कुल ठीक कहते हैं। अगर नहीं यकीन तो आज ट्राई करके देखिएगा HTML पे थोड़ा सा टाइम लगा के, क्योंकि आप डेटा साइंटिस्ट हैं तो आपको ये पता होना चाहिए। लेट्स स्टार्ट जी। मैं जिस वेबसाइट पे आज आपको काम करके दिखाने वाला हूँ, this is, that is Wikipedia. Simple C example इस वजह से मैंने रखी है ताकि आपके लिए ज़्यादा मुश्किल ना हो। अब आप चेक करें कि यहाँ पे मैंने लिखा है वर्ल्ड पॉपुलेशन का डेटा। ये वर्ल्ड पॉपुलेशन का डेटा है जनाब, ठीक है। और मैंने विकीपीडिया में गया हूँ गूगल पे, और गूगल पे जाने के बाद मैंने वर्ल्ड पॉपुलेशन लिख के ये विकीपीडिया पे क्लिक कर लिया। विकीपीडिया पे क्लिक करते साथ ही मेरे पास ये वर्ल्ड पॉपुलेशन की एक हेडिंग आई है, साथ में कुछ फिगर्स आ गई हैं। फिगर्स के साथ साथ ये, ये एक टाइटल है वर्ल्ड पॉपुलेशन का। उसके बाद मेरे पास फर्दर ये ancient post classical history text आ गया, मॉडर्न हिस्ट्री का टेक्स्ट आ गया, माइलस्टोन आ गए, ग्लोबल डेमोग्राफिक्स आ गई, पॉपुलेशन बाय रीजन आ गए, ये टेबल्स आ गए, ठीक है। And then there are some other stuff as well. तो हमारे पास काफी चीजें आ गई हैं, ठीक है। अब आप गौर करें कि एक ही वेबसाइट के ऊपर किस किस्म का डेटा है। डेटा स्ट्रक्चर पहले देखते हैं, टेक्स्ट का डेटा, राइट। सेकंड हमारे पास हाइपरलिंक्स हैं, ये हाइपरलिंक्स हैं, ठीक है जी। थर्ड हमारे पास नंबर है और लैंग्वेजेस का डेटा भी है कि कितनी लैंग्वेजेस हैं, ठीक है। फोर हमारे पास इमेजेस हैं, इमेजेस का डेटा, ठीक है।
टेबल मैंने आपको पहले गिनाए नहीं गिनाए, चले फिफ्थ टेबल कर लेते हैं। फिर अगर हम लास्ट पे जाएं तो हमारे पास कुछ डेटा ऐसा है जो लोगोज के साथ और बाकी cookie statement and something like that, वो हाइपर लिंक्स में ही आ जाएगा, ठीक है। टेबुलर डेटा ये मैं बात कर रहा हूँ। फिर लॉग इन, क्रिएट अकाउंट, ये भी डेटा हमारे पास है। So there are many things out on this website, right. एक और वेबसाइट मैं आज आपको दिखाता हूँ, गीक्स फॉर गीक्स। ये बहुत मशहूर ज़माना वेबसाइट है, अगर किसी को नहीं पता तो अगर आप इस वेबसाइट के ऊपर गीक्स फॉर गीक्स अगर प्रैक्टिस करनी हो तो यकीन माने ये इंडियन लोगों की वेबसाइट और क्या कमाल वेबसाइट बनी हुई है। हम लोग भी बहुत कुछ इस पर कर सकते हैं, but we don't do that, I don't know why, लेकिन हमें करना चाहिए। सो, यहाँ पे अगर आप गौर करें तो हमारे पास ये गीक्स फॉर गीक्स की वेबसाइट है, हम इसको भी स्क्रैप करने वाले हैं with little bit of things, कोई ज़्यादा स्क्रैप नहीं करना, सिर्फ आपको दिखाने के लिए। Word population and that the second one is this one. अब मैं स्टार्ट करता हूँ, अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ आपसे कोड वाली। ये आपके सामने स्क्रीन आ गई होगी। अब हम कोडिंग स्टार्ट करने वाले हैं। ओके, मैं यहाँ पे 36 और web scraping dot I P Y N B, ये मेरे पास Web Scraping का मैंने ओपन कर लिया, राइट। अब एक और काम करना है, यहाँ पे हमने सबसे पहले एक एनवायरनमेंट क्रिएट करना है Web Scraping का, जो मैंने ऑलरेडी किया हुआ है। मैं यहाँ पे इसको एक्टिवेट करता हूँ। आप कोंडा से भी कर सकते हैं, माम्बा से भी। मैंने माम्बा फोर्ज किया हुआ है, मैं इस वजह से उसे चलाता हूँ। माम्बा एक्टिवेट, एक्टिवेट Web Scraping, और मेरे एनवायरनमेंट का नाम ऑलरेडी यहाँ पे आ रहा होगा आपके पास, अदर जन, ये रहा Web Scraping, मैंने अपने उसके नाम के रखी हुई है, ठीक है। आपने ऐसे कोंडा एनवायरनमेंट बनाना है Web Scraping का, उसके अंदर मैंने ये बनाया हुआ है। अब इसके अंदर आपने लाइब्रेरीज इंस्टॉल करनी है जो मैंने आपको पहले बताई थी। एक का नाम है BeautifulSoup, दूसरी का नाम है आपके पास रिक्वेस्ट्स। तो अगर मैं यहाँ पे pip install B E A U T I F U L S U S O U P BeautifulSoup4 लिखना पड़ेगा आपको साथ में, ठीक है। तो BeautifulSoup लिखने के बाद 4 लिख देंगे तो वो वाली हो जाएगी इंस्टॉल आपके पास। अगर आप पिप इंस्टॉल रिक्वेस्ट्स ये लिखेंगे तो आपके पास रिक्वेस्ट्स वाली हो जाएगी। ये दो अभी लाइब्रेरीज मैंने की हैं, अभी इसको पढ़ते हैं फिर हम आगे मूव करेंगे, राइट जी। ओके, ये मैंने कर ली। Python इसके अंदर मैंने इंस्टॉल करना है, तो आपको माम्बा इंस्टॉल Python भी जरूर करना पड़ेगा, तो वो कर लीजिएगा। ओके, अब जरा मेरी बात गौर से सुन लीजिएगा कि यहाँ पे जो हम करने वाले हैं, and this is going to be a big thing, just wait a bit bit.
राइट, हमने अब सबसे पहले काम करना है इंपोर्ट रिक्वेस्ट्स। ऑब्वियसली रिक्वेस्ट की लाइब्रेरी का एक ही काम है कि आपने वो वाला जो यूआरएल है उसके ऊपर जाना होता है, ठीक है। इंपोर्ट रिक्वेस्ट की मैंने इसको चला के देखा, एवरीथिंग इज वर्किंग फाइन। मैंने दूसरी करनी है from B S four import BeautifulSoup, ठीक है, फ्रॉम बी एस फोर, क्योंकि हमने BeautifulSoup4 इंस्टॉल की है, उससे हमारे पास आएगा बी एस फोर। मेरी तरफ तवज्जो कर लें, लाइब्रेरीज बाद में भी इंस्टॉल हो जाएंगी and I am going to upload this video as well, so don't worry about. मेरी तरफ तवज्जो कर लें, एक दफा समझ लें मैं क्या करने वाला हूँ। इसको एंटर करते हैं एंड देन एक अदर, एक और लाइब्रेरी बड़ी इंपॉर्टेंट है, पांडास, ये इसके अंदर होना जरूरी है, ठीक है। अब ये तीन की तीन लाइब्रेरीज आपने करनी है और आपको एक और बात पता है कि जैसे ही आप किसी भी टेक्स्ट पे क्लिक करके इंस्पेक्ट पे क्लिक करें तो आपके पास इस तरीके से ये एलिमेंट्स ओपन हो जाते हैं। चेक करें, आप राइट क्लिक करें किसी भी चीज पे, इंस्पेक्ट पे क्लिक करें, आपके पास उसका एलिमेंट ओपन हो जाएगा। यानी कि अगर आप गौर करें हर एक चीज का एक एलिमेंट है, हेड का अलहदा है, बॉडी का अलहदा है, डिफरेंट डिविजन्स बनी हुई हैं। तो बेसिकली आप क्या करने वाले हैं, आप इस वेबसाइट पे आके इसके इंस्पेक्ट एलिमेंट की जितनी इंफॉर्मेशन है उसको ग्रैब करके अपना डेटा स्क्रैप करने वाले हैं, ठीक है। समझ आ गई बात की? ये वाली इस तरीके से हमने काम करने वाले हैं। अब मैं वापस कोड पे जाता हूँ, यहाँ पे अब हमने स्क्रैपिंग करनी है, ठीक है। सबसे पहला काम आपको मैंने बताया था एक ही, अ, लाइब्रेरी के अंदर हम करने वाले, यूआरएल आपने देना है। यूआरएल इज इक्वल टू, मैं अपना वर्ड पॉपुलेशन वाला यूआरएल कॉपी करता हूँ और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। अगर मैं ऐसे पेस्ट करता हूँ ना तो ये मेरे पास एक एरर आएगी कि आपका यूआरएल डिफरेंट तरीके से चीजें दी हुई हैं जो ऐसे नहीं होना चाहिए। So you always need to put quotation marks around it, ठीक है। तो यूआरएल आपने देना है। अब आगे चलते हैं। यूआरएल देने के बाद अगली जो इंपॉर्टेंट चीज है वो आपके पास क्या है, अब आपने क्या करना है, वेबसाइट के ऊपर जाना है, ठीक है, और Python कोडिंग के थ्रू जाना है। उसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे लिखते हैं response is equal to request get URL. Request की लाइब्रेरी को यूज करके हमने बोला कि गेट यूआरएल, यूआरएल पे चलो एंड देयर वी गो। यहां तक आगे आप, अब आपकी लाइब्रेरी का काम आने वाला है ब्यूटीफुल सूप की। मैंने आपको बताया कि आप वेबसाइट पे जाते हैं, उसके टेक्स्ट को और बाकी चीजों को पढ़ते हैं, ब्यूटीफुल सूप उससे फिर कंटेंट को सेपरेट करती है। समझ आई बात की? अब हम कंटेंट को सेपरेट करने वाले हैं। उसके लिए हम एक सूप बनाएंगे और सूप के साथ हम लिखेंगे ब्यूटीफुल सूप, क्योंकि हमने ब्यूटीफुल सूप जो है यहाँ से एक कॉपी की हुई है, लाइब्रेरी इंपोर्ट की है, सॉरी। हम रिस्पॉन्स का, यानी कि ये जो हमने ऑब्जेक्ट बनाया था रिस्पॉन्स का, इसी का आगे कंटेंट लेंगे यूजिंग HTML parser, ठीक है। HTML में जितना भी डेटा है उसको पार्स करके आपके पास यहाँ पे सूप के अंदर स्टोर होने वाला है, समथिंग लाइक दिस। ठीक हो गया जी, यहाँ तक क्लियर हो गया। हम वेबसाइट पे गए, वहां से पार्स किया डेटा HTML का जो मैंने आपको दिखाया था सारा। अब हमने क्या करना है, हम इसके बाद अगर आप चाहें तो सूप को यहां से अगर डॉट टाइटल लिखेंगे तो ये आपके पास सूप का टाइटल आ जाएगा, यानी कि उस वेबसाइट का टाइटल आ गया। अगर आप यहां पे सूप डॉट टेक्स्ट लिखते हैं तो ये आपका टेक्स्ट आ जाएगा और ये बहुत बड़ा टेक्स्ट है, चेक करें, समझ आई बात की। अगर मैं इन्हीं चीजों को प्रिंट करके सूप डॉट टाइटल यहां पे ऐसे करता हूं तो सेम इसी तरीके से आ रहा है, बट अगर मैं यहां पे इस तरीके से करता हूं तो मेरे पास एग्जैक्टली टेक्स्ट आना स्टार्ट हो जाएगा। सो मैंने क्या किया है, पहले सूप डॉट टाइटल को प्रिंट किया तो उसके टैग्स आ रहे थे साथ में, यानी कि अगर मैं copy sorry print soup dot soup dot title, ये चेक करें, ये मेरे पास इसके टैग्स आ रहे थे, HTML के टैग्स होते हैं ना, वो आ रहे थे। तो जब हम कहते हैं कि टैग्स के बगैर टेक्स्ट दिखाओ तो सिर्फ डॉट टेक्स्ट आप लिखेंगे तो आपके पास वो आ जाएगा, राइट जी। यहां तक ठीक होगी बात। अब आगे चलते हैं। मैंने अब क्या करना है, मैंने प्रिंट करना है और प्रिंट के आगे soup dot prettify, let me see, no not this one, soup dot, yes, आप अपने डेटा को प्रीटिफाई करके भी प्रिंट कर सकते हैं। Let me print it out, फिर मैं आपको दिखाता हूं कि मैं क्या करना चाह रहा हूं यहाँ। जस्ट अ मिनट, यस, अब आप चेक करें, आपकी पूरी वेबसाइट के ऊपर जो हमारे एलिमेंट्स थे वो यही नहीं थे। अगर आप गौर करें, जो मैं आपको F12 करके अक्सर औकात बंदा देखता होता है, ये गलती से हाथ लग जाए ना F12 पे कीबोर्ड के ऊपर, तो ऐसी वेबसाइट आने लग जाती है आप पे। मतलब हुआ क्या है यहाँ पे, मैं आपको दोबारा से पूरा प्रोसीजर समझाता हूँ। यहाँ पे ये वेबसाइट थी और इसके ऊपर हम कहीं पे भी क्लिक करके इंस्पेक्ट एलिमेंट को ओपन कर सकते हैं। हम ये वाला डेटा सेट Python के थ्रू वहां पे ले गए हैं, सूप के अंदर ले गए हैं, ठीक है। ये जो सारी चीजें हैं, और ये सिंपल मैंने आपको छोटी सी चीज दिखाई है, पूरी वेबसाइट की तो बहुत बड़ा ये सूप होगा। Now I will go back to the coding.
अब हम इस पे एक और काम करने वाले हैं। सूप हमारे पास आ गया और हैवी किस्म का सूप है, आप देख सकते हैं। ये this is not the smaller one जो मैंने अभी आपको दिखाया था, बिकॉज वहां पे तो हमने एक टेक्स्ट को देखा था। तो ये मेरे हमारे पास पूरे का पूरा अगर आपने प्रिंट करना है, you can print the whole HTML को। तो इसके लिए ये वाली कमांड आती है। मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता कि ये यहाँ पे गंद डाल के रखे। मैं इसको गंद इस वजह से कहता हूँ क्योंकि पोल्यूशन ही है ना, कोड जितना ज्यादा आएगा उतना ज्यादा फोकस हमारा कम हो जाएगा। सो, मेरे पास ये टाइटल आ गया, मेरे पास HTML का डेटा आ गया। Now what is the next step? Simple, आपने अब क्या करना है, अगर आप चाहते हैं कि इस पेज के सारे के सारे टेबल्स आपको मिल जाए, तो वो हम करते हैं फाइंड ऑल द टेबल्स। उसके लिए हम क्या करेंगे, टेबल्स लिखते हैं और हम सूप में से फाइंड ऑल की कमांड लगा के, यानी कि उसका फर्दर एक डॉट, जैसे हम पांडास की नहीं लगाते थे dot head dot tail dot something dot that, अब सूप जो है ये आप यही समझ लें पांडास डाटा फ्रेम की जगह पे ये HTML का डेटा फ्रेम है, सिंपली अगर आप इसको एनालॉजी लगाना चाहें तो। मैंने क्या किया, टेबल सारे के सारे मैंने अपनी तरफ से रीड कर लिए और वो एक टेबल्स में स्टोर हो गए, राइट। अब मैं चाहता हूं कि अगर मैं इसको प्रिंट करना चाहूं तो कैसे करेंगे। लेट्स सी कि टेबल्स प्रिंट होते हैं कि नहीं होते। अगर आप गौर करें हमारे पास प्रिंट तो हो गए हैं, लेकिन उनकी कोई चीज कुछ समझ नहीं आ रही हमें कि क्या चल रहा है। ठीक है, ये चेक करें, सारा कुछ हमने यहाँ पे प्रिंट तो कर लिया, टेबल्स जितने भी थे हमारे, लेकिन वो ऐसे स्कैटर्ड हुए पड़े हैं कि हम उससे टेबल नहीं बना सकते। और ये डैश, ये जो टैग है टीडी का, ये असल में हमें टेबल्स को यहाँ पे दिखा रहा है। सो मैं क्या करूंगा, इसमें एक, एक, एक नेक्स्ट स्टेप हम और करने वाले हैं। मैं प्रिंट को यहाँ से रिमूव करता हूँ, मैं एक डेटा फ्रेम बनाऊंगा हर एक टेबल का, ठीक है। So I will call a data frame, data frame जिसको मैं बिल्कुल खाली स्ट्रिंग के साथ स्टार्ट कर लूंगा, एम्प्टी लिस्ट उसकी बना लूंगा, ठीक है। ये मैंने क्यों किया, क्योंकि अब हम एक फॉर लूप चलाने लगे हैं पूरे के पूरे सूप के अंदर, जहां से हम टेबल्स को एक्सट्रैक्ट करेंगे और डेटा फ्रेम के अंदर डालेंगे। फॉर लूप लगाएंगे HTML के कोड के अंदर, जहां जहां टेबल है उसको एक्सट्रैक्ट करके हम लगाएंगे उसको डेटा फ्रेम के अंदर। तो मैं यहां पे लिखता हूं फॉर आई इन टेबल्स, यानी कि ये जो टेबल्स है ना इसके अंदर जितने टेबल्स हैं, फॉर आई इन टेबल। यहां पे हम स्टार्ट कर लेते हैं पहले रो से, ये मैं टेबल से नहीं स्टार्ट करता, डेटा फ्रेम से, रो से स्टार्ट करते हैं। सो हम कहते हैं कि जी row is equal to table dot find all, और जहां पे टी आर की वैल्यू आ रही है, ठीक है, टेबल रो इसे बोलते हैं। अगर टैग्स आपको नहीं पता तो मैं आपको बताता जाता हूं साथ साथ। तो हमने क्या करना है, वन कॉलन लगा देना है। इसका मतलब क्या है, पहली रो को हटा के। अगर आप रखना चाहें तो it's fine, otherwise it's up to you. तो वन का मतलब है वन से स्टार्ट करो, जीरो मिस कर दो, ठीक है, समझ आ रही बात की यहाँ पे? तो हम रो निकाल रहे हैं। अब अगला काम हमारा ये है कि हम डेटा इज इक्वल टू, इसको एम्प्टी लिस्ट में हम रख लेते हैं डेटा को। क्यों रख रहे हैं मैं अभी आपको बताता हूँ। अब हमने क्या करना है, फॉर रो इन रो, इसको मैं रोज कहता हूँ क्योंकि ये रोज है, फॉर रो इन रोज, यानी कि हमारे पास जितनी रोज है ना रो के अंदर, अ, जितनी रो है ना रोज के अंदर, एक दो तीन चार जितने भी इंस्टेंसेस हैं, हमने उनके ऊपर ये प्रोसीजर करना है। Cols is equal to row dot find all T D. ये क्या करेंगे, हमें कॉलम्स बता देंगे, और हम यहाँ पे फिर एक और काम करेंगे, cols is equal to col dot text strip for cols in cols, and then we will do depend data append, और उसके बाद हम df is equal to pd data frame के अंदर डेटा को and data frame append। अच्छा, मैं इस वजह से सारा कोड लिखा ताकि आपको एक दफा मैं समझा दूं इसे। हमने पहले टेबल्स पूरे के पूरे प्रिंट करके देखे, हमें कोई समझ नहीं थी आ रही उसमें, ऐसे ही है। फिर हमने क्या किया, हमने कहा चलो यार ऐसा करते हैं, एक डेटा फ्रेम के अंदर ना सारे के सारे टेबल्स को ऐड करते हैं, एकदम चेक करते हैं कि कितने टेबल्स हमारे पास हैं HTML कोड में से, क्योंकि हमें पता है कि दो ऐसे टैग्स हैं T R and T D which tells you about the dimension of a data, यानी कि रोज वर्सेस कॉलम। तो हमने सबसे पहले क्या किया, फाइंड ऑल रोज कर ली, फिर हमने जितनी रोज थी ना उनके कॉलम्स फाइंड आउट किए, हर रो का कॉलम फाइंड आउट किया, एंड देन उनको हमने डेटा फ्रेम के अंदर ऐड कर दिया। डेटा फ्रेम के अंदर ऐड करने के बाद हमने डेटा फ्रेम अपेंड कर दिया इन दिस वन, ठीक है, यानी कि ये जो डीएफ बना हमारे पास इसको हमने अपेंड किया डेटा फ्रेम के अंदर। तो अब जो ये वाली खाली लिस्ट थी ये इसके साथ भर गई है। समझ आई बात की? Now I will run this, let's see कि एरर कहां पे है। Will see that table for I, sorry यहां पे एरर है, for I comma table in enumerate table. Now it's fine. Yes.
Let's see, yes now it's fine. ये जो मसला आ रहा था हमारे पास, इन टेबल्स के इन्यूमरेट करना है हमने, जितने टेबल्स हैं, क्योंकि एक टेबल नहीं है ये, देयर आर मेनी टेबल्स, तो इस वजह से हर टेबल में से हमने इन्यूमरेट करके आई फॉर ईच टेबल ले लिया। अच्छा, okay, now we will see कि हमारा डेटा फ्रेम कैसा दिखता है। सबसे पहले तो मैं इसको रन करके देखता हूँ, एवरीथिंग इज वर्किंग फाइन, इसका मतलब है कि हमारे पास सब कुछ ठीक है। अब हम क्या करेंगे, डेटा फ्रेम, और अगर पहला डेटा फ्रेम देखना है तो हम जीरो लिखेंगे, दूसरा देखना है तो वन, तीसरा टेबल देखना है तो three, uh, two, three, four, so on so forth. ये मैं इसको प्रिंट करता हूं तो ये मेरे पास जी पहला टेबल आ गया, ठीक है। अगर मैं बिल्कुल हेड को भी हटा दूं तो मेरे पास पूरे का पूरा डेटा कुछ इस तरीके से आएगा। पहले टेबल का डेटा, ये दूसरे टेबल का डेटा है, ये रहा जी तीसरे टेबल का डेटा, ये रहा चौथे टेबल का डेटा, और ये इस तरह जाता जाएगा, ठीक है। अब एक मसला इसमें जो आपको मैंने दिखाया था, यहाँ पे स्किप की थी हमने पहली रो, अगर मैं इसके पीछे एक हैशटैग लगा दूं, लेट्स सी अब क्या होता है। अगर मैं यहाँ पे साथ में लिखूं दूसरे नहीं पहले टेबल का data, let's see if it runs, doesn't make any sense. Okay, अगर हम इसको स्किप ही नहीं करते, जैसे था वैसे रहने देते हैं, वो नन वाली जो कमांड थी वो रिमूव हो गई है। सो, इस तरीके से आपके पास टेबल आते जा रहे हैं। अब आपने इससे सेंस खुद बनानी, जो मैंने आपको Web Scraping के पहले कुछ बेसिक्स बताई हैं जिनके अंदर हम ये देख रहे थे कि फर्स्ट रो एम्प्टी थी, इसका मतलब ये हम सेंस ये बना रहे थे जब डेटा सेट हम डाउनलोड करते हैं या स्क्रैप करते हैं, अक्सर औकात उसकी हेडिंग्स जो है हर कॉलम की हमें नहीं मिलती, तो हमें खुद से डेटा लगानी पड़ती है या हमें सेंस बनानी पड़ती है। अब हमारा डेटा है वर्ल्ड पॉपुलेशन का, ऐसे ही है जी। ऑब्वियसली ये जो होंगे ये क्या होंगे हमारे एरिया, ठीक है, कॉन्टिनेंटल एरियाज, ऐसे ही है जी, ठीक है। हमारे पास ये हो गया। अगर मैं यहाँ पे जीरो लगाता हूँ तो हमारे पास कुछ इस तरीके से डेटा आ रहा है, वन लगाता हूँ तो ये हमारे पास इस तरीके से डेटा आ रहा है, टू लगाता हूँ, अब आपको समझ आया कि ये इस तरीके से डेटा आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे थ्री लगाता हूँ, लेट्स सी, तो ये डेटा आ गया। अब आप मुझे बताएं ये Asia, Africa, Europe, Latin America, ये तो आपको समझ आ रही है क्या चल रहा है, ठीक है। ये क्या चीज़ है हमारे पास, India, Nigeria, Russia, Brazil, United States, countries आ गए ना। आपने ये भी देख लिया कि कंट्रीज के साथ कुछ और भी आ रहा है हमारे पास। इसका मतलब है वो need to clean this data, जो मैंने स्टार्ट में बोला था कि स्ट्रक्चर ठीक नहीं है। Either you can do something here in the for loop, वरना आप खुद से इसको रिमूव कर सकते हैं। फिर आप खुद देखें कि चाइना की सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है, उसका नाम ही नहीं है यहाँ पे।
So here we go. अब हमारे पास जो डेटा आ रहा है डिफरेंट कंट्रीज का वो कुछ इस तरीके से आ रहा है, ठीक है। और ये जो है ये बाकायदा रेफरेंस होते हैं। अगर आप विकीपीडिया को जानते हैं, उसकी वेबसाइट को देखा हुआ है आपने, सो उस वेबसाइट का पूरा मुतालिया करने के बाद आपको समझ आ रही होगी कि ये रेफरेंसेज हैं, ये परसेंट है किसी चीज़ की, फिर India, China and so on so forth चीज़ें चल रही हैं। अगर हम यहाँ पे 5 लिखें तो टेबल आते रहेंगे आपके पास डिफरेंट किस्म के, ठीक है। तो आपने इन टेबल्स में से अपनी मर्जी का टेबल निकालना है और साथ में डॉट टू सी एस भी करना है और उसको सेव कर लो, सिंपल, कोई बड़ी बात नहीं है। ये अगर मैं यहाँ पे नंबर 3 को सेव करना चाहूँ या 2 को, लेट्स सी, या 1 को कर लेते हैं, छोटा टेबल है, दिस वन, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा डॉट टू सी एस वी, इसका नाम रख देता हूँ वर्ल्ड पॉपुलेशन, इंडेक्स मैं कर देता हूँ फॉल्स, अगर रखने भी हैं तो मैं ट्रू कर दूंगा, अदरवाइज आई कैन चेंज के कंट्री कर दो इसको, परसेंट पॉपुलेशन कर दो, फिर so on and so forth इसको जाने दो। हेडर ट्रू करने हैं तो I can do that one as well, मैं हेडर यहाँ पे ट्रू कर देता हूँ तो जैसे हैं वैसे चले जाएंगे, एंड यू विल सी कि डेटा मेरे पास यहाँ पे आ जाएगा। लेट्स सी जी, ये आ गया वर्ल्ड पॉपुलेशन का data, and here you go, this is the data set. छोटा है जारी, I know that, but if you have a bigger table तो आपके पास वो बड़ा टेबल आ जाएगा। तो इस तरीके से आप डेटा वेब स्क्रैप करते हैं डिफरेंट वेबसाइट्स के through. Let's do it from another, uh, URL जो मैंने अभी आपको बताया था गीक्स फॉर गीक्स, गीक्स का, मैं उसको लेके आता हूँ यहाँ पे और हम उसके ऊपर थोड़ी सी Web Scraping करके देखते हैं कि वो हमारे पास कौन सा डेटा देता है, ठीक है। And then we will see कि Web Scraping किस तरीके से हमारे पास जो है वो परफॉर्म होती है। जस्ट अ मिनट, मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, ये पूरे का पूरा कोड जो है ऐसे कॉपी करता हूँ, सिंपली वही चीज़ बार बार होनी है, तो इस वजह से मैंने सिर्फ यूआरएल चेंज करना है गीक्स फॉर गीक्स का, या आप कोई और भी कर सकते हैं, so it's not a big deal. ये मैंने पेस्ट किया, यहां तक आपको समझ है ना सूप बनाने तक, यहां तक तो कोई मसला नहीं है ना कि वेबसाइट का HTML पार्सर को लेके हमने सूप बना लिया। अब इसको प्रिंट करते हैं टाइटल को, तो आपको पता है कि ये टाइटल हमारे पास गीक्स फॉर गीक्स है, computer science portal for geeks, ठीक है। तो ये उसकी वेबसाइट का मेन हेडिंग है, अगर किसी को नहीं पता हो so you can take the data like this. अब अगर आपके पास यूआरएल्स की लिस्ट पड़ी है, हजार यूआरएल्स की, और आपने वो सारे के सारे यूआरएल निकाले हैं हैशटैग Data Science से फ्रॉम गूगल, मेरी बात समझिएगा, तो इज इट पॉसिबल कि आप सभी के सभी का टाइटल, टेक्स्ट, बॉडी देखें और उसकी बेस पे एनालाइज करें कि हाई रैंकिंग में कौन सी यूनिक क्वालिटीज हैं? You can do that by the help of NLP. और डेटा एनालिस्ट ने खुद सोचना होता है कि क्या करना है, किसी ने नहीं बताना कि ऐसा कर लें, राइट। अब ये मैंने काम किया है, अगर मैंने सिर्फ टेक्स्ट लेना है डॉट टी एक्स टी लिखूंगा, ये रहा टेक्स्ट, ठीक है। और अगर मैं सूप डॉट टेक्स्ट लेता हूं यहां से, तो मेरे पास इस तरीके से इसका टेक्स्ट आ जाएगा और फिर मेरे पास स्किप हो रही हैं चीजें एंड मूविंग ऑन। अगर मैं यहाँ पे प्रिंट और इसके अंदर सूप डॉट प्रीटीफाई करूंगा तो मेरे पास जितनी भी HTML के टैग्स हैं ना वो इंडेंटेशन के साथ आएंगे, यानी कि जितना आगे फर्क के साथ है वही यहाँ पे वैसे ही आएगा। अगर मैं इसको प्रीटीफाई नहीं करूंगा तो ये मेरे पास इंडेंटेशन नहीं आएंगे। इंडेंटेशन का, आइडेंटेशन का मतलब, इंडेंटेशन का मतलब होता है कि वो टैब लगा के आप थोड़ा सा आगे करके नहीं लिखते चीज को लाइक दिस, ये ठीक है, तो वो इसके बगैर वैसे नहीं आएंगे। अगर आप सिर्फ सूप को यहाँ पे प्रिंट करें तो ये देखें ये डायरेक्ट आ रहे हैं, सही है। तो अगर आपने इंडेंटेशन के साथ लेना है you need to write prettify soup और फिर प्रीटीफाई, प्रिंट सूप प्रीटीफाई जैसे हमने किया था। So this is how you can actually fetch the data from different websites. अगर आपने टेबल लेने हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। You can do a lot of stuff. याद रखिएगा हर वेबसाइट से डेटा नहीं निकलता। You need to be very careful whenever you are doing something like that. फिर मैंने जो आपको चीज बतानी है अभी वो ये है कि जनाब आप किसी भी वेबसाइट का यूआरएल लें, ठीक है, और यहाँ पे आके उसको बोलें कि भाई मैंने इस वेबसाइट से डेटा निकालना है, मुझे कोड दे दो Python में करने के लिए। तो ये गिटहब कोपायलट आपको पूरे का पूरा कोड दे देगा, तो आपको वो याद करने की जरूरत नहीं है कि मैंने क्या क्या चीज निकालनी है। सिंपली वो पूरे का पूरा कोड आ जाएगा, then you can understand. Basic समझना जरूरी है कि वेबसाइट में कौन कौन से एलिमेंट्स होते हैं, किस तरीके से टैग्स होते हैं, किस तरीके से हेडिंग्स होती हैं। ठीक हो गया जी। यहाँ पे, अ, मैं स्क्रीन को स्टॉप करता हूँ because we have to move to our next lecture which is about stock market का डेटा डायरेक्टली करंट से लेके पिछले कई सालों का आप निकाल सकते हैं स्टॉक मार्केट का, and then we are going to, uh, learn that one in few seconds.